हेलो जी, स्वागत है आप सभी का Fun Doo Testers में। लास्ट सेशन में हमने डिस्कस किया था बोट्स की एपीआई के बारे में, वो सारी API HTTP GET method थी। ये सेशन में हम डिस्कस करने वाले हैं Cards की एपीआई के बारे में। तो Cards में हम अलग अलग एक्टिविटीज़ परफॉर्म करेंगे, जैसे कि क्रिएट कार्ड करना है, उसके बाद अपडेट करना है, डिलीट करना है, GET करना है। तो वो सारे ऑपरेशंस हम आज के सेशन में देखेंगे। तो सबसे पहले हम चलते हैं Trello के स्क्रीन पे। तो यहाँ पे फॉर एग्जांपल मेरे को कार्ड ऐड करना है, तो यहाँ पे ऑप्शन है ऐड कार्ड, तो मैं उसके ऊपर क्लिक करूँगा और नाम दे रहा हूँ डेमो कार्ड। तो ये कार्ड ऐड हो गया। ये बेसिकली मैंने परफॉर्म किया उसका पोस्ट ऑपरेशन, हमने कार्ड को क्रिएट किया तो ये पोस्ट ऑपरेशन हुआ। उसके बाद इसके ऊपर हम क्या क्या कर सकते हैं, तो इसके बाद ये कार्ड को हम एडिट कर सकते हैं, GET कर सकते हैं। GET मतलब क्या हुआ कि फॉर एग्जांपल मैं बोर्ड को रिफ्रेश करूंगा तो अपने आप जो भी डेटा डिस्प्ले होगा वो GET API कॉल होगा। और लास्ट ऑप्शन है डिलीट करने का, तो ये आर्काइव करने से ये कार्ड डिलीट हो जाएगा। तो ये सारे ऑप्शंस हम देखते हैं, ये सारे ऑप्शंस हम एपीआई के थ्रू कैसे परफॉर्म करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे अलग अलग सेक्शंस में हमने API को फाइंड करना है, एक्शंस, एप्लीकेशन बेस, Cards. तो कार्ड के सेक्शन में हमें बेसिकली Cards की सारी APIs मिल जाएगी। तो यहाँ पे सबसे पहले एपीआई है क्रिएट अ न्यू कार्ड। अब ये एपीआई में क्या कर रहा है कि create new card query parameter में also replaced with JSON body instead. तो यहाँ पे उसने स्पेसिफिकेशन दिया है और यहाँ पे उसका कर्ल दिया है, आप देख सकते हो। नोड जेएस में अगर आपको इंपोर्ट करना है तो ये ऐसी रिक्वेस्ट बनेगी। जावा में आप सीधा ये बेसिकली उसने कोड स्निपेट प्रोवाइड किया है। और ये एपीआई को जैसे ही हम ट्रिगर करेंगे हमें इसका रिस्पॉन्स ऐसे मिलेगा, 200 रिस्पॉन्स मिलेगा और ये सारा डेटा हमें रिस्पॉन्स पर मिलेगा। और क्वेरी पैरामीटर में हमको ये सारा डेटा पास करना है, name, description, POS, DU start, ID list, ये सारे डेटा पास करना है। और ये सात कुछ हिडन पैरामीटर्स है। अब इसमें इसने मेंशन किया है कि रिक्वायर्ड, ये आईडी लिस्ट एक रिक्वायर्ड पैरामीटर है। और यहाँ पे आप ये लाइन ध्यान से समझो, क्वेरी पैरामीटर में also be replaced with JSON request body instead. मतलब कि क्वेरी पैरामीटर ये पोस्ट रिक्वेस्ट है। आइडियली पोस्ट रिक्वेस्ट में बॉडी होती है, जो भी डेटा पोस्ट रिक्वेस्ट में पास किया जाता है वो बॉडी से पास किया जाता है। बट इसमें दो टाइप से पास किया जाएगा, एक क्वेरी पैरामीटर से भी हम पास कर सकते हैं, दूसरा हम पास कर सकते हैं जेसन बॉडी से। तो सबसे पहले हम ये कर्ल को कॉपी करते हैं। आ, ये कर्ल कॉपी किया, Postman में गए यहाँ पे और हमें इसको पेस्ट किया तो ये रिक्वेस्ट बन गई यहाँ पे। अब रिक्वेस्ट में बेसिकली तीन पैरामीटर है, आईडी लिस्ट, की एंड टोकन। और यहाँ पे भी दो पैरामीटर्स पास किए हैं, API key and API token. तो एपीआई की और एपीआई टोकन हमने प्रीवियस रिक्वेस्ट में भी पास किया था, तो वहाँ से मैं सिंपली कॉपी कर रहा हूँ क्वेरी पैरामीटर्स में बल्क एडिट और ये पूरा डेटा कॉपी कर रहा हूँ और यहाँ पे हम पास करेंगे, बल्क एडिट में जाके ये उसको पास कर देंगे। तो हमने की एंड टोकन पास कर दिया। अब बारी आती है आईडी लिस्ट की। तो ये समझना है कि आईडी लिस्ट क्या है। तो फॉर एग्जांपल अगर मैं इसके ऊपर गया तो आईडी लिस्ट बोल रहा है the The ID of the list card should be created in pattern, मतलब ये उसने पैटर्न दिया है कि zero two nine A two F A two F twenty four और डॉलर साइन, ये उसने एक रेजिक्स पैटर्न दिया है। बट मेरे को पता नहीं, आइडिया नहीं है कि बेसिकली ये आईडी लिस्ट में क्या डेटा पास करना है और कहाँ से आईडी लिस्ट जनरेट करना है। तो रियल टाइम में बहुत सारे APIs में ये इतना सारा पैरामीटर्स में कुछ पैरामीटर समझ में आएंगे, कुछ पैरामीटर समझ में नहीं आएंगे। तो वो सिनारियोस में क्या करना है कि हमें या तो डेवलपर जिसने ये एपीआई डेवलप किया है उसके पास जाके हमें उसको समझना है कि भाई ये बताओ ये डेटा आईडी लिस्ट है बेसिकली, वो डेटा कहाँ से आएगा। अगर मेरे को पता नहीं कि वो डेटा कहाँ से आएगा और यूआई इम्प्लीमेंटेड है तो यूआई से भी मैं देख सकता हूँ। बहुत केसेस में यूआई बनी नहीं होती है, तो वो केसेस में हमें बेसिकली डेवलपर के पास जाके वो सारी फील्ड क्या क्या है वो सारा फील्ड समझना पड़ेगा कि कौन से फील्ड में क्या डेटा जा रहा है। नेम है तो नेम में क्या डेटा जाएगा, उसका वैलिडेशन क्या होगा, नेम क्यों मैंडेटरी नहीं है, मैंडेटरी है तो उसमें मैं स्पेशल कैरेक्टर पास कर सकता हूँ, कोई एक कार्ड का नेम डुप्लीकेट हो सकता है। तो वो सारी चीज़ें हमें हर एक फील्ड को यहाँ पे समझना पड़ेगा। तो इसीलिए api testing बहुत सारे लोग समझते हैं कि api testing कॉम्प्लिकेटेड है। तो हम ये समझते हैं कि आईडी लिस्ट क्या है, तो उसके लिए हमारे पास कोई इन्फॉर्मेशन है नहीं, डेवलपर की हमारे पास कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है ये किसने डेवलप किया, और यहाँ पे भी उसने बस एक पैटर्न मेंशन किया, बट एक्चुअल में जो डेटा है वो कहाँ से आएगा। तो उसके लिए राइट क्लिक करो और यहाँ से इंस्पेक्ट में जाओ एंड यहाँ पे नेटवर्क टैब में जाना है, ये एक्स एच आर को सिलेक्ट करना है और जो भी रिक्वेस्ट हम परफॉर्म करेंगे वो सारी रिक्वेस्ट यहाँ पे दिखेगी। तो फॉर एग्जांपल मैं एक कार्ड ऐड कर रहा हूँ, demo card and add card. तो यहाँ पे उस, तो ये चार रिक्वेस्ट हिट हुई Postman में, आप देख सकते हो ये सारी की सारी पोस्ट रिक्वेस्ट है। तो इसके ऊपर मैं गया, आ, ये क्या बोल रहा है, बेसिकली Cards का एपीआई है और रिक्वेस्ट में आ, मेरे को आईडी लिस्ट मिल गया। तो ये बेसिकली आईडी लिस्ट मेरे को पास करना है, डेमो कार्ड उसका नेम और पीओएस उसने ये पास किया और आईडी लिस्ट। तो आईडी लिस्ट बेसिकली मेरे को चाहिए, तो मैं इसको कॉपी कर रहा हूँ आईडी लिस्ट को, Postman में गया और यहाँ पे ये डेटा मैं पास कर रहा हूँ। ये आईडी लिस्ट हमने पास कर दी। अब उसमें और क्या क्या इन्फॉर्मेशन है, फॉर एग्जांपल यहाँ पे नेम है तो मेरे को नेम को पास करना है, तो यहाँ पे मैं सिंपली नेम पास करूँगा, name first card from API and this is how it's gonna look like. We have passed all this information, but now we have to save this data, क्योंकि विदाउट सेव करने से पहले की और वैल्यू फेच नहीं होगा। तो इसको हम सेव करेंगे अप्रोप्रिएट कलेक्शन में। ये है क्रिएट कार्ड का एपीआई, क्रिएट कार्ड, और हमें हिंदी के ट्यूटोरियल में उसको ऐड करना है। ये कलेक्शन में बेसिकली सेव किया और ये अपना फेच हो गया। अब मैं इसको सेंड कर रहा हूँ, तो ये डेटा 200 ओके रिस्पॉन्स आ गया, 651 उसने मिली सेकेंड्स लिया है और ये कार्ड की आईडी और उसके बाद ये सारी Cards की डिटेल है, चेक्ड आइटम, आ, ये सारी ID board, ID list, ID member, ये बहुत सारी, और यहाँ पे उसका नाम आ गया नेम, तो बेसिकली ये जो डिटेल है ड्यू, रिमेंबर, ईमेल, फॉल्स, ये सारी डिटेल उसने यहाँ पे मेंशन किया है, नेम, ड्यू, तो आप रीड कर सकते हो ड्यू ऑफ दैट कार्ड, मतलब start date of that card, तो उसके हिसाब से वो हम सेट कर सकते हैं और यूआई में वो रिफ्लेक्ट होना चाहिए। तो हम देखते हैं हम्म, यहाँ पे फर्स्ट कार्ड फ्रॉम एपीआई, तो ये कार्ड बेसिकली ऐड हो गया। अब लाइव एक्शन में देखना है तो मैं इसको थोड़ा सा मिनिमाइज करता हूँ। ये बोर्ड पे हम आ गए, ये एपीआई पे यहाँ पे आ गए, हाफ ऑफ विंडो हमने स्प्लिट कर दिया और अब मैं नाम इसका चेंज कर देता हूँ। फर्स्ट कार्ड की जगह पे डेमो वन टू थ्री पास कर रहा हूँ, तो डेमो वन थ्रू वन टू थ्री का कार्ड यहाँ पे बोर्ड पे दिखना चाहिए। मैं जिसको जैसे ही सेंड करूँगा, देखो यहाँ पे अभी तो एपीआई में डेटा रिफ्लेक्ट हुआ, उससे पहले ही ये डेटा यहाँ पे रिफ्लेक्ट हो गया। तो ये इतना एपीआई इतना फास्ट है। तो ऐसे ही जैसे एपीआई में हम पर, एक्टिविटी परफॉर्म करेंगे वो यूआई में डेटा रिफ्लेक्ट होता है। अब हमने समझा कि क्रिएट कार्ड एपीआई कैसे काम करता है। वन मोर थिंग, अब इसमें यहाँ पे एक लाइन उसने मेंशन किया कि query parameter may be also replaced with JSON body instead. तो ये फॉर एग्जांपल ये दो चीज़ें मैं क्वेरी पैरामीटर में पास कर रहा हूँ, बट उसके उसके अलावा ये सारी चीज़ें मैं बॉडी में पास कर पाऊँगा। तो वो कैसे? फॉर एग्जांपल मैं बॉडी में गया, आ, ये सारी चीज़ों को मैं कॉपी कर लेता हूँ यहाँ से। दो चीज़ मेरे को रिक्वायर्ड है। बॉडी में नन में हमें सिलेक्ट करना है रो और टाइप में जेसोन, और ये पेस्ट कर देते हैं डबल फ्लावर बेसिस में ये सारे डेटा पेस्ट करेंगे। आईडी टोकन की हमें ज़रूरत नहीं है, और जो भी स्ट्रिंग वैल्यू पास कर रहे हैं वो हमें डबल कोट में पास करना है, वो हमने समझा था। तो यहाँ पे ये दोनों स्ट्रिंग डेटा है, ये डबल कोट में पास किया। नेक्स्ट पैरामीटर है तो हमें कोलन लिखना है, आ, और नेम को हमने डबल कोट में पास किया और इसको भी हम डबल कोट में पास करेंगे, डबल कोट और फ्रॉम बॉडी, ये कार्ड फ्रॉम बॉडी। अब ये थोड़ा मेसी दिख रहा है तो हम इसको ब्यूटीफाई कर सकते हैं, तो ये अलाइन हो जाएगा। ब्यूटीफाई, ये प्रॉपरली बेसिकली अलाइन हो गया। अब इसको हम मीट करेंगे सेंड, ये कार्ड क्रिएट हो गया और यहाँ पे उसका कहीं पे भी नाम आएगा फ्रॉम द बॉडी, एंड यहाँ पे भी वो कार्ड ऐड हो गया। तो बेसिकली ये कार्ड की इंफॉर्मेशन या तो हम पैरामीटर से पास कर सकते हैं या तो हम यहाँ से पास कर सकते हैं, दोनों में से कहीं पे भी पास कर सकते हैं। ये आइडियली मेरे को डिलीट करना था, मैं भूल गया, बट वो बॉडी में पास किया तो उसने बॉडी वाला पिक किया और पैरामीटर वाला पिक नहीं किया। तो ये हो गया कार्ड का एपीआई। अब हम ये कार्ड क्रिएट किया, फॉर एग्जांपल हम फ्रॉम बॉडी, अब इसको अप्रोप्रिएट नाम देते हैं अपडेट रिक्वेस्ट के लिए, card for update, and I am going to create one more card and rest of the card I am deleting. अब हमें ये कार्ड को अपडेट करना है, तो उसमें हम खोजते हैं कि अपडेट की एपीआई क्या है, अपडेट अ कार्ड। तो अपडेट कार्ड में क्या जा रहा है कि ये पुट रिक्वेस्ट है और यहाँ पे कार्ड का आईडी जा रहा है। जो भी आईडी हमें यहाँ से जनरेट हुआ वो बेसिकली आईडी हमें पास करना है, वो कार्ड का आईडी हो गया। फिर एपीआई की एपीआई टोकन, बस दैट्स ऑल।
बेसिकली ये सारी चीज़ें, इसमें से जो भी चीज़ें हमें अपडेट करनी है वो सारी चीज़ें हम अपडेट कर सकते हैं, बट हमें कार्ड का आईडी पास करना पड़ेगा। अब पोस्ट और पुट में डिफरेंस क्या है कि यहाँ पे हमने कार्ड का आईडी पास किया है पुट रिक्वेस्ट में कार्ड को अपडेट करने के लिए, बट क्रिएट रिक्वेस्ट में हमने आईडी पास नहीं किया, सीधा Cards के बाद सीधा आईडी लिस्ट पास किया है। तो ये इसको हम कॉपी करते हैं, पुट रिक्वेस्ट है, इसको कॉपी किया, Postman में गए, यहाँ पे हमने पेस्ट किया तो स्ट्रक्चर उसका बन गया। सिमिलर वे में हमको यहाँ से पैरामीटर्स में ये चीज़ें पास करनी पड़ेगी, की एंड टोकन। तो वह बॉडी में जाके ये दोनों चीज़ें मैं पास कर देता हूँ। तो ये दोनों चीज़ें मैंने पैरामीटर में जाके पास कर दिया। बॉडी में वो जो भी इंफॉर्मेशन हमें अपडेट करनी है वो इंफॉर्मेशन हमें भेजनी पड़ेगी। तो जेसन रो डेटा एंड यहाँ पे हमें सिलेक्ट करना है जेसन, और कार्ड की डिटेल में हम बॉडी में जाएंगे तो ये बॉडी का कार्ड की डिटेल में आईडी लिस्ट और ये सारी चीज़ें हमने पास किया था। तो यहाँ पे भी ये सारी चीज़ें पास कर देंगे और अपडेट कार्ड फॉर अपडेट उसकी जगह पे हम कर देते हैं कार्ड अपडेटेड। अब यहाँ पे वन मोर इंफॉर्मेशन पास कर रहे हैं, वो है आईडी। तो ये आईडी क्या है बेसिकली, तो कार्ड का आईडी, यहाँ पे जो भी कार्ड का आईडी हमें जनरेट हुआ, जो भी कार्ड यूआई पे जनरेट होगा वो बेसिकली डीबी में स्टोर होगा। तो हर एक कार्ड का एक यूनिक आईडी रहेगा, उससे वो कार्ड एग्जिस्ट करता है। तो वो यूनिक आईडी के ऊपर से हम कार्ड को अपडेट करेंगे, डिलीट करेंगे या फिर गेट करेंगे। तो ये आईडी हम यूज़ करते हैं, यहाँ से कॉपी करते हैं और पुट रिक्वेस्ट में जो भी पैरामीटर में हमें पास करना है तो यहाँ पे हम वो आईडी को पास करते हैं। तो ये बेसिकली पाथ पैरामीटर हो गया, स्लैश के बाद आया पाथ पैरामीटर और ये क्वेश्चन मार्क के बाद आया वो क्वेरी पैरामीटर हो गया। तो ये रिक्वेस्ट भी रेडी है। I am going to save this, update card, save, and now we are good to go. Send, the response is 200 okay, and card has been updated. So here you can see the card updated, and I'm going to the UI uh, Trello board, and now you can see card is updated. If I'm going to hit one more time, instead of a card updated, I'm giving a final card data, sending this, going to UI, and it is updated, final card data. Now there is a one more API which is a get card. So basically क्या होता है कि हमने अगर क्रिएट कार्ड किया है तो कार्ड को हम गेट करेंगे और वेरीफाई करेंगे। अभी हमने यूआई में जाके वेरीफाई किया कि कार्ड अपडेट हुआ या नहीं, क्रिएट हुआ या नहीं। रियल में अगर यूआई बनी नहीं है, अभी तक इंटीग्रेट नहीं हुआ, तो हम पता कैसे चलेगा? या तो हमें डेटाबेस में जाके वैलिडेट करना पड़ेगा या फिर हमें GET API कॉल करना पड़ेगा। तो बेसिकली हमें इसका नाम अपडेट किया है तो GET API में जाके हमें मेक श्योर करना पड़ेगा कि नाम एक्चुअल में अपडेट हुआ है या नहीं। तो उसके लिए GET API कॉल करते हैं। GET API में भी क्वेरी पैरामीटर्स में ये सारी इन्फॉर्मेशन से हम डेटा गेट कर सकते हैं। तो इसको हम कॉपी करते हैं, Postman में गए, ये गेट कार्ड का request API key and API value pass करना है। तो सिंपली पैरामीटर्स में जाके बल्क एडिट एंड यहाँ पे भी हम बल्क एडिट में जाके ये पेस्ट कर देंगे। तो ये अपडेट हो गया एपीआई की। और यहाँ पे कार्ड का हमें आईडी पास करना है, तो सेम कार्ड का यहाँ पे जो भी कार्ड हमने पास किया था आ, उसका हम यहाँ पे आईडी पास करेंगे।
इसका आईडी पाथ पैरामीटर में, और हम इसको सेव कर लेते हैं, GET Card सेव और good to go. We are sending and then we are getting the information of the card and it is showing final card data. We have updated as a final card data. So in get request also we are getting the same data, all the data, card related data, URL and card ID. Here we have expected this ID and we are getting this ID. If I am passing a, uh, invalid ID, अगर मैं इनवैलिड आईडी को पास कर रहा हूँ, मैं कुछ डेटा यहाँ से हटा दे रहा हूँ और सेंड करता हूँ, तो ये बोलेगा इनवैलिड कार्ड आईडी। तो बेसिकली यहाँ पे ये सारे पैरामीटर्स के ऊपर ये GET API को टेस्ट करना होता है। अब हमने GET कर लिया, अब हम देखते हैं DELETE। DELETE के लिए DELETE Card का API है और हमें बेसिकली Trello आईडी, आईडी पास करनी है, मतलब वो कार्ड का आईडी पास करना है और ये उसका रिक्वेस्ट, वो मतलब ऑलमोस्ट सिमिलर है, GET की तरह सिमिलर ही है, वो बस एचटीटीपी मेथड यहाँ पे DELETE आ जाएगा। तो मैं इसको कॉपी कर रहा हूँ, Postman में गया, पेस्ट किया, ये दो चीज़ें अपडेट करना है, बल्क एडिट, ये इसको कॉपी किया, DELETE में जाके बल्क एडिट, ये दोनों में चीज़ें पेस्ट कर रहा हूँ। आ, तो रिक्वेस्ट ऑलमोस्ट रेडी है, we have to just pass this ID. तो आईडी हम यूआरएल में पास करेंगे तो वो कार्ड बेसिकली यूआई से DELETE हो जाना चाहिए। तो इसको मैं सेव कर लेता हूँ, DELETE Card सेव। तो ये सारा डेटा रिफ्लेक्ट हो गया, key and token and all this things, and now send, limits 0 200 okay. तो ये कार्ड अब DELETE हो जाना चाहिए। यूआई पे हम जाके देखते हैं तो ये कार्ड बेसिकली DELETE हो गया। अब मैं आपको एक इंटरेस्टिंग चीज़ बताता हूँ। फॉर एग्जांपल मैं एक नया कार्ड क्रिएट कर रहा हूँ। कार्ड में गया, यहाँ पे डेमो कार्ड, कार्ड एग्जाम्पल, और मैंने इसको सेंड किया, तो ये कार्ड एक बन गया, डेमो कार्ड एग्जाम्पल, ये उसका आईडी है। और यूआई पे जाके देखता हूँ तो ये कार्ड बन गया। GET API से भी ये कार्ड की डिटेल मेरे को मिलनी चाहिए, तो आईडी यहाँ पे अपडेट किया और सिंपली मैंने सेंड किया, तो यहाँ पे इंफॉर्मेशन देखो, डेमो कार्ड एग्जाम्पल, तो ये GET से भी डेटा आ रहा है। अब यूआई में क्या ऑप्शन है कि DELETE का ऑप्शन यहाँ पे नहीं है यूआई में। मैं अगर कार्ड के ऊपर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे कहीं मेरे को DELETE का ऑप्शन दिख नहीं रहा है, बट API में DELETE का ऑप्शन है और यहाँ पे भी DELETE का ऑप्शन है नहीं। बेसिकली यहाँ पे आर्काइव का ऑप्शन है। तो आर्काइव क्या होता है, वो soft delete करता है, वो यूआई पे डेटा दिखेगा नहीं। आर्काइव करने के बाद डेटा डेटाबेस में रहेगा, बट वो एक यूजर के लिए वो DELETE हो गया है। तो इसको मैं आर्काइव करता हूँ डेटा को। अब मैं GET API में जाके ये कार्ड को फिर से फेच कर रहा हूँ, तो यहाँ पे मैंने फेच किया और यहाँ पे इसकी सारी इन्फॉर्मेशन आ गई। अब यहाँ पे क्या है कि क्लोज्ड में ट्रू लिखा है, क्योंकि मैंने यूआई पे आर्काइव कर दिया है, बट वो स्टिल इंफॉर्मेशन है, वो डेटाबेस से DELETE नहीं हुआ है। बेसिकली ये कार्ड डेटाबेस से DELETE नहीं हुआ, बट API क्या करेगी कि उसको hard delete करेगी। तो अगर मैं API से इसको कार्ड को DELETE करूँगा, पेस्ट किया, और सेंड किया तो ये कार्ड बेसिकली अब पूरा hard delete हो गया, वो डेटाबेस से भी डिलीट हो गया। तो मैं GET Card में जाता हूँ, फिर से ये सेम आईडी का कार्ड GET करता हूँ। तो अब यहाँ पे बोल रहे हैं resource requested resource not found. तो बेसिकली यूआई से क्या करता है कि वो soft delete करता है, यूज़र के पास डिलीट करने की कोई परमिशन नहीं है, वो कार्ड डेटाबेस में रहेगा और वो कार्ड यूज़र की आईडी के साथ लिंक रहेगा। बट अगर मैं एपीआई से डिलीट करता हूँ तो परमानेंटली डिलीट हो जाता है। तो हमने देखा कि यूआई से डिलीट करने के बाद उसका स्टेटस बट वो क्लोज्ड वाला ट्रू हो गया, वो डिलीटेड हो गया, बट एपीआई से डिलीट किया तो वो कम्प्लीटली डिलीट हो गया। तो ये है चारों कार्ड की एपीआई। हमने कार्ड को ऐड किया, उसके बाद हमने GET किया, अपडेट किया एंड डिलीट किया। आई होप ये आपको समझ में आ गया है। एज अ होमवर्क में ये सारी चीज़ें ट्राई करो और चेक करो कि आप जो भी डेटा, जो भी एक्टिविटी एपीआई से परफॉर्म कर रहे हो यूआई में रिफ्लेक्ट हो रहा है या नहीं। और अगर कुछ भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। आई होप ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रही। धन्यवाद।